जैसे कि हमने यहां पे बैटरी विगरा गए प्रगें को जोड़ा दे ऊसके बाद हम इसको ओन करने तो यह अगर आपका स्पीकर ओन नहीं होता तो आप से इसे सोट करके देखा करें दो पॉइंट है इसको हम ऐसे सोट करेंगे आप कोई जरूर ही नहीं आपके पास यह चिम दो रेजिस्टेंस लगे हैं तो दूसरे वाला जो रेजिस्टेंस है इसके पहले वाले पॉइंट पर इस ऐस ताइब के आपको यूज करना है ठीक है यह मोबाइल वाले यूज करते हैं वैलकम बैक माय यूटूब चैनल टेक्निकल जुगाड हिंदी में आपका एक बार फि इसके on-off button को कैसे आप सोट करके confirm करोगे और साथ ही अगर इसके on-off button की line break हो जाए तो कैसे आप उसे check करोगे trace करोगे वो सब कुस आज की वीडियो में आपको full detail से बताने वाला हूँ तो वीडियो को आगे start करने से पहले मैं आपसे request करना चाहूंगा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और घंटे के बैल अगन पर किलिक करें तो चलिए फ्रेंड ज्यादर समय नहीं गवाते हुए वीडियो को continue स्टार्ट करते हैं तो देखिए फ्रेंड क्या है क कैसी यह जो कई बार क्या होता है कि इसकी बटन में खराब जाती है जैसे कि यहां पर बैटरी वेगर है को जोड़ दें स्पीकर को जोड़ दें उसके बाद हम इसको ओन करने हैं तो यह उन नहीं होता तो सबसे पहले हम क्या करेंगे उधारन के लिए आपनी बैटरी को जो जोड दिया यहां पर इस तरीके से और एक speaker की कोई भी वायर को हम जोड देते हैं ताकि आपको पता चले ठीक है यह हमने यहां पर जोड दिया अब क्या है friend की जैसे कि इस तरीके से आप सोड करों जैसे आप थोड़े देर इसको दबाओगे तो यह आपका board ओन हो जाएगा यह देखे friend जैसे आपको आवाज आ लिए होगी इसके अंदर ठीक है तो इस तरीके से आप चेक कर लिया करो अगर आपका यह बटन दबाने पर ओन ना हो फिलाल इसका बटन ओके है ुक्छे यह तो बद कर आ इसको बंद करता हो यह गां तो यह दो पॉइंट है इसको हम ऐसे सोट करेंगे आप कोई जरूर रिनए आपके पास यह चिम्ती ना हो तो आप कोई तार का टुकडा भी ले सकते हो उसको भी छ yol rise करो तो यह आपका यह ओन हो जाएगा ठीक है यह हो गया इस तरीके से यह काम कर जाएगा लेकिन क्या है कि कई बार प्रोलम यह भी हमने देखिए कुछ वीवरों का यह भी कहना है कि सर हमारा प्रिंट उखड गया यानि यह बटन वेगरा को निकाल के वायर वेगरा जोड़ते है या पिर कई बार यहां से सप्लाई ब्रेक हो जाती है तो वह सप्लाई यह हमारे आपको यह पॉइंट है इसके इसके दो पॉइंट हैं तो यह देखिये मैं मल्टिमेटर से चेक कर आता हूं आपको ठीक है यह सब चीजे आप ट्रेसिंग सिख जाओगे तो हर तरह की प्रोलम को आप रिपैर कर पाओगे तो यह देखे हमारा मल्टिमेटर बजर मोड पे है ठीक है बजर मोड पर होने के बाद यह देखे फ्रेंड हम आपको चेक कराते हैं ठीक है तो यह बटन दूसरे टाइप की है कोई भी बटन हो क्यों से कोई फरकन पड़त है ठीक है इसको हम इसके साथ touch कर रहें तो इसका मतलब यह घ्राउंड के साथ जुड़ा हुआ है और यह पॉइंट इसका ग्राउंड के साथ है यानि इसकी दो लैग ग्राउंड के साथ हैं और यह आरंग पर आप रखोगे त इस वाले पॉइंट के साथ यह देखिए ठीक है तो यहां पर कुछ भी नहीं सुनाए दे रहा तो यह जो दो लेग है यह हमारी आई सी के अंदर से आ रही है ठीक है बाई चांस आपका यह प्रिंट उखड़ गया यहां से यहां से तो आप कैसे पता लगाओगे तो उसका द दूसरा यह है कि अधिकतर प्रोलम हमारी ओनों बटन के आती है ठीक है अगर काफी सारे वीवर इस पर कमेंट करते हैं सर कि हमारे इन बटनों के बारे में भी बताए तो नहों उस पर स्पेशली वीडियो बना दूँगा ठीक है तो यहां पर क्या है कि इसकी सप्लाई यह इस ओले पर पॉइंट की ऐसे निकलके इस वाले छोल से आप ले जाए ठीक है एक जंफर लेनी है यहां पर आगी इसकी सप्लै ठीक है फ्रेट यहां पर आनक बाद इसकी सप्लाई यहां पर आती है यहां पे आनेक बाद कुछ इस तरीके से इस पॉइंट पे आएगे यहां पे तो यहां पे आगे यह सप्लाई यह दो रेजिस्टेंस लगे हैं उसके बाद में यह कुछ भी नहीं लगा हुए तो यहां पर आई यह सप्लाई इस पॉइंट पर यहां पर आने के बाद यह सप्लाई कुछ इस तरीके से वायरिंग होके यह हमारे दो resistance लगे हैं तो दूसरे वाला जो resistance है इसके पहले वाले point पर यानि इस वाले point पर आई है supply तो उसके बाद friend यह यहां पर लगी हुई है बीस लेकी total बीस लेकी IC तो यहां से यह हमारी IC की जो line चली गए यहां इस IC के पांच नंबर पिन पर ठीक है इस तरीके से पांच नंबर पिन पर एक दो तीन चार पांच यह पांच नंबर पिन पर इसकी supply गई हुए तो कुछ इस इस तरीके से इसके line के connection है friend यहां से यहां पर आई यह लाइन यहां से फिर इसके बाद यहां पर और यहां पर तो अगर आपका यह print वेगर यहां से उखड़ जाए काम ना करें तो ऐसे मैं आप यहां से एक jumper मारके direct यहां पर जोड सकते हो या फिर इस IC के पांच नंबर पर जोड सकते हो तो आपका यह on-off button की problem sol हो जाएगी ठीक है तो एक बार मैं आपको multimeter से भी check कराता हूँ इस तरीके से इस तरीके से हम चेक करेंगे multimeter से तो यह जो हमारा button है इसके अंदर देखिए अगर हम इस तरीके से इसको यहां पर लगाएंगे तो यह बीप आएगी ठीक है तो हम इस वाले point पर लगाएंगे ठीक है यहां पर टच करने पर हमें बीप नहीं मिलने चाहिए ठीक है यह बीप नहीं मिल कर रहा हूं तो आपको समझाने के लिए तो यहां पर लगा लिए उसके बाद हम टच करते हैं ग्राउंड के साथ जोड़ तो नहीं किया तो नहीं जोड़ा हुआ ठीक है उसके बाद क्या है कि हमें क्या करना है जैसे कि मैंने बता है supply वहां से आई इस point पर आई है तो यहा यहां पर आ रही है ठीक है इसका मतलब क्या है कि अगर आपके और बटन की supply खराब हो जाए या कुछ भी हो जाए तो आपको डारेक्ट कुछ नहीं करना आप यहां पर जोड़ सकते हो या ऐसी के डारेक्ट इस point पर जोड़ सकते हो तो इस तरीके से फ्रेंड आप अगर सम connection जल्दी से मिल नहीं पाते इसलिए मुझे इसके बारे में थोड़ा बहुत पता था फ्रेंड तो मैंने आपको इसके connection के बारे में बता दिया है तो इस तरीके से अगर आपकी बटन काम ना करें तो आप इस तरीके से इसको डारेक्ट इस आइसी पर जमफर मार सकते हो ठी ठीक है तो उसके बाद आपको क्या करना है charging से आपको कुछ भी लेना देना नहीं होता को वर्डय वर्ड बैटर्श पुल चार्ज है तो इसके बाद अब अगर बटन से और में बटन तरीकें सब्सक्राइब जैआब करना कि कॉस्फ कर देखता है तो अधिकतर तो इस टाइब के बटन में आमने सामने पिन होती है तो इस तरीके से आप सोट करके देख सकते हो अगर तब भी होना हो तो यह इस टाइब के बूर्ड के अंदर मैंने कनेक्शन बता रहे हैं यहां से इस वाली पांच नंबर पिन से एक जमफर वायर इस तो बिल्कुल पतला सा वायर निकाल के इस पॉइंट पर जोड देना है या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो एक वायर को यहां पर जोड के पांस नंबर पिन पर उसके बाद बैटरी वेगर लगा के इस वायर के दूसरे सीरे को यहां पर टच करके देख सकते हो ठीक है तो उससे भी आपका यह ओन हो जाएगा क्योंकि यह जो दूसरा पॉइंट है हमारा जिसके साथ यह टच करता है यह अमरे गराउंड होता है तो जब आप दूसरी वायर का वायर को यहां पर टच करोगे तब भी ओन हो जाएगा अगर आपके बोड की यह आईसी सही होगी तो ठीक है तो यहां तक तो हम काम कर सकते हैं जहां तक हमारे दिमाग काम करता है तो अगर आपके पास सेम बोड है तो आप उसकी आईसी रिप्लेज कर सकते हो ठीक है लेकिन यह मार्केट में नहीं मिलती है तो इसकी आईसी मार्केट में नहीं मिलती मैंने तो जहां तक पता कर रहा ह अंदर तो इस तरीके से आपकाम करो और यह हमारा इस टाइब usb करेंगे किने इस के बारे में सकते हैं ठीक है तो inqu Emil इस पर्ट की इस के डियो कं लिंक घाएगा तो आप उना पार्ट की वीडियो को देख सकते हो charging और बाकुत हसे बैटरी print उखड गए है उसके लिए ठीक है तो हम next part में पांच में भाग में आपको बताएंगे इसके USB के connection के बारे में ठीक है तो इस वीडियो से share करें और घंटे के बैल आइकन पर किलिक करें तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में कुछ नेट टोपिक साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत